आज का दिन संपोर भारत के लिए अतीव प्रेना का दिवस है आज ही के दिन 23 मार्च 1931 को मात्र 23 साल 5 महिने 25 दिन वो छोटी सी अवस्था जब व्यक्ति दुनिया को देश को समझता नहीं सामान्य अवस्था में उस छोटी अवस्था में भगत सिंग ने पूरे देश को आज ही के दिन भगत सिंग को फासी तो 24 मार्च को दी जानी थी लेकिन अंग्रेज सरकार इतनी डरी हुई थी कि उसने 23 मार्च को सारे नियमों को सारे काइदे कानून को ताक पर रखकर 23 मार्च की शाम को आज ही के दिन शहीद भगत सिंग राजगुरू और सुकदेव को शहीद भगत सिंग एक ऐसे वेक्ति थे जो देश के लिए कश्टों भरा जीवन जीना भी जानते थे जो देश के लिए दुश्मन की जान लेना भी जानते थे और देश के लिए जरूरत पड़े तो जान देना भी जानते थे शहीद भगत सिंग को जब फांसी की सजा दी गई तो उसकी फांसी से अंगरेज सरकार कितनी डरी हुई थी इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं कि एक दिन पहले फांसी दी और फांसी देने के बाद जेल के मुख्य रास्ते से शहीद भगत सिंग, राजगुरू और शुकदेव की के शरी पार्थिव शरीर को नहीं निकाला जेल के पीछे से दिवार तोड़ी, दिवार तोड़ कर बोरो में उनके पार्थिव शरीर को भरा और वहां से कई किलो मीटर दूर ले जाकर फिरोजपुर के रावी नदी के तड़ पर हुसेनी वाला में वहां पर लाशों के कई टुकडे किये कुलाडियां उसके उपर चलाई चलाई और उसके बाद मिट्ठी का तेल डाल कर जला दिया शहीद भगत सिंग ने जब अपनी शहादत दी तो उनकी मोत के बाद उनके एक साथी अजय घोष ने कहा कि शहीद भगत सिंग स्वतंतरता संग्राम के एक ऐसे धुर उतारे हैं जिनोंने थोड़े ही समय में जो बहुत थोड़े समय चमके लेकिन 23 वर्ष की इस छोटी सी आईउ में वो 33 करोड लोगों को जगा गए भगत सिंग को जब शहादत दी गई तो 23 मार्च के बाद जब 24 मार्च को लोगों को पता लगा तो 24 मार्च को करोडों लोग देश की सडकों पर उतर पड़े लाखों लोगों ने अपने हस्ताकशर किये अंग्रेज सरकार की निंदा की और भगत सिंग की फांसी से पहले जब उनके बचाने की बात थी तो भगत सिंग का प्रभाव देखिए देश कैसे खड़ा हुआ था कि भारत के लोगों के साथ साथ इंग्लेंड की अंग्रेजों की जो हम पर शाशन करते थे उनकी लेबर पार्टी के सांसदों ने भी भारत के लोड इरविन को कहा कि भगत सिंग की फांसी को माफ कर दिय जाए फांसी के समय आज शहादत दिवस है भगत सिंग ने फांसी किस हस्ते हस्ते फांसी के फंदे को चूमा उसकी बात करेंगे फांसी के समय जब शाम को शहीदे आजम भगत सिंग राजगुरु सुखदेव को स्नान करके फांसी के फंदे के और ले जाय जा रहा था तो फांसी के समय कोई न कोई magistrate उपस्थित रहता है तो जिस अंग्रेज magistrate की duty थी जब भगत सिंग उसके पास से निकले तो भगत सिंग ने मुस्कुरा कर उस अंग्रेज magistrate से कहा कि आप बहुत सोभाग्य साली हैं क्योंकि आज आप देखेंगे कि भारत माता के लाडले भारत के वीर कैसे हस्ते हस्ते फांसी के फंदे को चूमते हैं भगत सिंग को जब फांसी दी गई तो उस जेल में ओफिसर तो अंग्रेज था लेकिन जो चीफ वार्डर था वो चतर सिंग नाम का एक सिख भाई था उस चतर सिंग नाम के सिख भाई जो जेल में फांसी दी गई तो उसका चश्मदीद गवा था तो फांसी के बाद उसने बताया कि भगत सिंग जब फांसी के लिए गए तो बहुत हस्ते हस्ते जा रहे थे मैंने अपने 30 साल के जेल के जीवन में सैंकडों खुंखार वेक्तियों को डाकूओं को भैंकर से भैंकर वेक्तियों को फांसी के फंदे पर लटकते देखा है लेकिन जिस दिलेरी और बहादूरी से भगत सिंग राजगुरू सुखदेव फांसी के फंदे पर चड़े हैं ऐसा ना कभी देखा था ना कभी सोचा था और जब भगत सिंग को फांसी की सजा दी गई 23 मार्च की शाम को दी गई 24 मार्च को अखबार में वो खबर नहीं आ सकी 25 मार्च को जब खबर छपी तो उस समय आप पुरानी फिल्मों में भी देखते हैं कि एक तरीका होता था शहर की गलियों में जब होकर अखबार बेचने वाले अखबार बेचते थे तो वो कोई मुख्य खबर आती है तो उस खबर का नाम लेते थे कि आज अखबार में ये खबर है ये खबर पढ़िये तो उस समय जो अखबार बेचने वाले जितने लोग थे वो मुंबई की सडकों पर लाहोर की सडकों पर पूरे देश के शहरों में रो रो कर अखबार बेचने के लिए आवाज लगा रहे थे कि आज भगत सिंग को फांसी दे दी गई थी रोज तो वो जो आवाज लगाते थे वो पेट के लिए लगाते थे लेकिन उस दिन रो रो कर जो उनकी आवाज निकलती थी वो भी देश के लिए आवाज निकल रही थी बगत सिंग की फांसी वाले दिन शायद ही कोई पंजाब का ऐसा घर था जिसमें चूला जला हो